Good morning students, class second subject है आपका भाषा कुटीर। भाषा कुटीर में आज हम रीड करेंगे चैप्टर 11। चैप्टर 11 में हमारा क्या है, एक किरण। एक किरण हमारे क्या है, कविता। आज हम इसको रीड करते हैं। एक किरण सूरज की देती है सारे जग को उजियारा, एक दीप माटी का जलकर पी लेता सारा अंधियारा। क्या कह रहा है, एक किरण सूरज की देती, सूरज सूरज की जो एक किरण होती है वो सारे जग के सबको क्या देती, उजियारा देती है। और हम अगर एक दीप जला देते हैं, एक माटी का दीप जलाते हैं तो वो हमसे सा, वो सारा अंधियारा उससे मिट जाता है। इसी प्रकार एक बूंद सीपी में ढलकर बन जाती है सच्चा मोती, एक सच में बड़े झूठ से लड़ जाने की ताकत होती। क्या कह रहा है, एक बूंद सीपी में ढलकर बन जाती है सच्चा मोती। एक बूंद जब सीपी में पड़ती है तो क्या बन जाती है, एक मोती बन जाती है, एक सच्ची मोती बन जाती है। और एक सच जो होता है हमारा ब, एक बड़े बड़े झूठ से भी उसमें लड़ जाने की ताकत होती है। एक सच में बड़े बड़े झूठ से लड़ जाने की ताकत होती है। एक धरा है एक गगन है, सु, एक सुनो ईश्वर कहलाता, मिलजुल कर सबसे प्यार करो तो हम सबका है प्रेम का नाता। क्या कह रहे, एक धरा है, धरा का मतलब क्या होता है, पृथ्वी। एक पृथ्वी है एक गगन है, एक ही पृथ्वी है और एक गगन है। एक सुनो ईश्वर कहलाता और एक ही ईश्वर है। मिलजुल कर सबसे प्यार करो तो हमें सबसे मिलजुल कर रहना चाहिए और सबसे प्यार करना चाहिए। हम सबका है प्रेम का नाता। क्या कह रहा, हम सबका प्रेम का नाता है। एक बार हम चैप्टर रीड कर लेते हैं। एक किरण सूरज की देती है सारे जग को उजियारा, एक दीप माटी का जलकर पी लेता सारा अंधियारा, एक बूंद सीपी में ढलकर बन जाती है सच्चा मोती, एक सच में बड़े झूठ से लड़ जाने की ताकत होती। एक धरा है एक गगन है, एक सुनो ईश्वर कहलाता, मिलजुल कर सबसे प्यार करो तुम, हम सबका है प्रेम का नाता। तो आपको ये चैप्टर रीड करना है। That's all for today, next tomorrow. Thank you.